हसना चाहिए हसना जरूरी है और आचारिय शुशील गिरी जी उनसे भी बहुत कुछ सीखने को मिलते हैं आज उनसे भी हम यह कहेंगे कि इस होली पर कुछ हसी ठिटोली हो जाए कि सब लोगों के जो चेहरे हैं उस पर मुस्कान आ जाए आप सबको हार्दिक होली की बधाई नेटवर्क 10 ने एक नए इतिहास को रचा है और ऐसे समय में सभी संतों को और सब शेष्ट लोगों को बुद्धी जीवियों को और देश को आगे चलाने की बात सोचने वालों को एक मंच पर इकठा किया है और यह होली जो है उसको किसी धर्म के साथ भारत में कभी जोड़ा नहीं है आदी नादी काज से होली एक भारत की भारतिय त्यहार है जिसको हम बिल जुलकर मनाते हैं आज वही आपने सर्वधर्मसंभाव वसुदेवकुटंबकम जो नारा हम देते हैं सर्वे भवंतु सुखिना सर्वे संतु निराव इस थूरी को इस उद्देश को इस भारत के मैसेज को दुनिया में पहुचाने के लिए संत परंपरा से भारत की संस्कृति को या मनाने के लिए बुलाया है और मुझे एक आइडिया आया क्योंकि संजे के दिमाग में जो नठकटपन रहता है देखिए आप किती देर से आ जब हम हुली खेल रहे होंगे 25 को और वर्मा की जो देश है उसने हुली पर पिछली बार भी बुलाया उनसे मैंने कहा आपका आइडिया लिया कि मैंने कहा कि 20 राजदूत होंगे 20 देशों के राजदूत होंगे क्यों ना हम उनको यह समझाने की कोशिश करें जो आज हम न से जो संदेश देता है उसके देश में जाता है हम उनको यह बताना चाहते हैं सभी धर्मों के धर्मगुरू हमने प्रोगाम बना लिया है और संजे जी आपका नेटवर्क 10 विशेश रूप से उसकी कवरेज करें और वह संदेश जो है जिस प्रकार से पार्लेमेंट में हम सिर्फ हिंदु कहें के भारत मेरा है ऐसा नहीं है हमारा सब भारत सबका है और सब भारती हैं सब ने आयोध्या में आपने गुलाया आयोध्या में बिलागे सब ने अपने अपने धर्मों की व्याक्या की और कण कण के राम की बात जो कही है वह दुनिया में संतों के माध् के इतनी क्षाती बड़ी तो मेरी और आपकी नहीं हमारे देश की भारत की बनी है तो यह संदेश और यह मैंने आपको निमंतन भी दे दिया है विस्तार से बात करूंगा उस अमबैसी में जाकर पच्चिस तारिक को हम एक अद्वुद निदारा पेश करेंगे और दुनिया म काये और काना संगहोली मनाईए